आज बन रहे हैं अनियन ड्रिंग्स और इतने मज़े के और क्रिस्पी बनेंगे और इसके पर से बेटर बिल्कुल भी नहीं उत्रेगा असलाम अलेकुम विल्कम तो लग तो को क्यों दो इट बेस्ट प्लेस फर इजी कोकिंग यह एक बड़ा प्याज उसके रिंग्स काटनी है मैंने और ब्रेट क्रम्स हैं और यह हैं माया और रोट पाउडर और यह है पैपरिका और थंडा पानी और इसके साथ मैने लिया है मै तो मैंगे पैपरिका पाॉडर डालूंगि में माया डालूंगी अरज जिसको कहते हैं और इसके बाद इसको थंडे पानी से मैंने मिक्स कर लेना है अपना कोड्र कर सकें ऑनियन्स पर पहली mail मेरी वीड़ियो देख रहे है और बेल आइकन पे भी चलें जी अब बनेगा बैटर अब ये थिक सा बैटर बन गया अब क्या करेंगे हम ऑनियन का एक रिंग लेंगे और उसको डालेंगे बैटर में ठीक है और उसके बाद हम इसको डालेंगे क्रम्स में वैसे तो मुश्किल है हाथ गंदे ना हो मुझे लग रहा हाथ पो गंदे करने ही पड़ेंगे आपको खैर इसको क्रम्स लगाएंगे और इसी तरह से एक एक रिंग करते जाएंगे हम और रखते जाएंगे और इसके बाद इनको करेंगे फ्राइए ठीक है यह दे अब पैन में गरम करेंगे गी या ऑईल जो भी आप इने यूज करना है और बिल्कुल ऐसे पैन को आपने तिर्चा कर लेना है पूरी कड़ाई गी की भरके और इसको जाया नहीं करना जी बिल्कुल यह मेरा शॉट कट है डीफ राइंग का जो इने इतना पूरा एक लिटर गी डाल दो पैन कड़ाई में खूब भरके जी पकोड़े तले जा रहे हैं बाद में वह गी जो हो जाता है तकरीमन उसको कितना का आप यूज कर लेंगे तो इसलिए थोड़ा गी डालें और पैन को टिल्ट कर लें जैसे मैं कर रहे हैं और दो दो ऑनियन करके फ्राय करें और गी भी इतना जाया नहीं होगा और आपका काम भी हो जाएगा अचा इसको हमने अल्मोस्ट मीडियम तु हाई फ्रेम रखना है और सिरफ कलर देना है सच क्योंकि ऑनियन तो फटर फटर से पक जाता है और बैटर सिरफ कुख करना है वह हो जाएगा दो तीन मिनट में ए बाद में आप इसके पर बिल्कुल थोड़ा थोड़ा से छिड़केंगे यह भी नहीं कि ज्यादा भर भर के बनमक की डालने है वह दाट विल बी तू सॉल्टी दर फिर आप इसको खाएं केचप के साथ जिसके साथ मर्जी और वेरी वेरी टेस्टी बहुत ही मज़े के और टैम मेरी रेसिपी आपको मिल जाएगी पर एक और रेसिपी के साथ मुलकात होगी आपसे अलाहाफ़ाइज आप